Hello family, welcome to smart money teaching guys. और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रिपरेशन की। प्रिपरेशन में हम आने वाले वीक में जो भी करेंसी पेयर हमें अपॉर्चुनिटी दे सकती है उसके बारे में बात करते हैं और उसको एनालिसिस करते हैं। तो आज भी हम यही करने वाले हैं। तो मैंने आपके लिए कुछ करेंसी पेयर्स को चूज किया है, तो उनको हम एनालिसिस करेंगे और जानेंगे कि इस नए वीक में हमें किस तरीके से इन करेंसी पेयर्स में अपॉर्चुनिटी मिल सकती है ट्रेड करने के लिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आने वाले वीडियोस को आप मिस ना करो। तो let's go and talk about first currency pair. Okay family, तो हमारी फर्स्ट करेंसी पेयर है NZDJPY। NZDJPY का डेली टाइम फ्रेम का आप स्ट्रक्चर देखो तो यहाँ पे मार्केट ओवरऑल रेंजिंग कर रहा है, राइट। यहाँ पे देखो मार्केट रेंजिंग कर रहा है। और अगर हम करंट में देखें तो यहाँ पे देखिए ये जो हाई है इसको मार्केट ने मैनिपुलेट किया एंड फिर नीचे मार्केट चले गया। ओके, और यहाँ पे ये एक अनमिटिगेटेड एरिया बना था डेली टाइम फ्रेम का। ओके, तो इसको हम सप्लाई जोन बोल सकते हैं हायर टाइम फ्रेम का। तो हायर टाइम फ्रेम के जो एरियाज होते हैं, रेजिस्टेंस हुआ या फिर सप्लाई जोन हुआ, तो वो बहुत पावरफुल होते हैं। तो उनमें पावर होती है मार्केट की डायरेक्शन को बदलने के लिए। तो इसको हम एज ए रेजिस्टेंस भी ले सकते हैं और एज ए सप्लाई जोन भी ले सकते हैं। ओके, तो मार्केट यहाँ से डाउन जा सकता है। और यहाँ पे देखिए मार्केट हमारे सप्लाई जोन में ऑलरेडी आ चुका है यहाँ पे। ओके, तो अब हमें आवरली टाइम फ्रेम का स्ट्रक्चर देखना है और आवरली टाइम फ्रेम के स्ट्रक्चर के हिसाब से हम डिसाइड करेंगे कि हमें यहाँ पे सेल करना है या नहीं करना है। तो let's go in hourly time frame. Okay family, तो आ चुके हैं हम 1 आवर के टाइम फ्रेम में। यहाँ पे देखिए ये व्हाइट बॉक्स हमारा डेली टाइम फ्रेम का जोन है और यहाँ पे जैसे ही मार्केट गया आवरली टाइम फ्रेम में नीचे की तरफ ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर देखने को मिला। तो यहाँ पे देखो ये जो लो है ये ब्रेक हुआ है, जिसको हम बोलेंगे चेंज ऑफ कैरेक्टर। इसके साथ साथ ये लोज भी ब्रेक हुए हैं, तो ये इंडिकेशन है कि सेलर्स are powerful. तो हम यहाँ पे सेल एग्जीक्यूशन कर सकते हैं। तो अगर हम आवरली टाइम फ्रेम में एरिया बनाएं जहाँ पे हमें सेल मिल सकता है, तो मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए, तो मैं ये व्हाइट बॉक्स हटा देती हूँ ताकि हम अच्छे से यहाँ पे एरियाज को देख पाए। तो यहाँ पे हमें एक ऐसा एरिया बनाना है जो कि अनमिटिगेटेड है और वैलिड है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जितने भी ऑर्डर ब्लॉक है सब मिटिगेटेड है। यहाँ पे बस यही एक ऑर्डर ब्लॉक है, ये वाला लास्ट वन, जो कि अनमिटिगेटेड है। तो यहाँ पे हमें एक सेल एंट्री मिल सकती है।
ओके, तो हमें एक ऐसा ऑर्डर ब्लॉक आइडेंटिफाई करने की जरूरत है जो कि अनमिटिगेटेड है, जिसके नीचे इम्बैलेंस होता है। ओके, तो यही एक लास्ट ऑर्डर ब्लॉक है जो कि मिटिगेट नहीं हुआ है। ओके, तो इसको हम हमारा POI बना सकते हैं सेल अपॉर्चुनिटी के लिए। ओके, तो इसको मैं रेड बॉक्स में चेंज करती हूँ। ओके, तो ये हो जाएगा हमारा 1 our time frame का सेल जोन। तो हमें यहाँ पे सेल मिल सकता है। अब हमें यहाँ पे डायरेक्ट ट्रेड नहीं लगाना है, लोअर टाइम फ्रेम कंफर्मेशन लेनी है। तो मार्केट को यहाँ पे आने दो, मार्केट यहाँ पे आ जाए, फिर मिनट टाइम फ्रेम में जा करके हमें एक लोअर टाइम फ्रेम कंफर्मेशन लेनी है। अगर हमें लोअर टाइम फ्रेम कंफर्मेशन मिलती है तो हम यहाँ पे ट्रेड लगा सकते हैं। ओके, तो इस तरीके से ये NZDJPY में एनालिसिस हो रहा है। और यहाँ पे देखो मार्केट अभी रिटेस्ट करेगा, तो अगर आप एक्सपर्ट हो, आपको अच्छे से ट्रेडिंग आता है, तो आप काउंटर ट्रेड भी कर सकते हो। जब तक मार्केट रिटेस्ट कर रहा है तब तक हम यहाँ पे बाय एग्जीक्यूशन कर सकते हैं। ओके, और अगर आप बिगिनर हो तो मैं आपको वो रिकमेंड नहीं करूंगी। ओके, तो इस तरीके से NZDJPY में हमें सेल अपॉर्चुनिटी मिल सकती है और इसका फॉलोअप भी मैं आपको टेलीग्राम पे देती रहूंगी, तो मेक श्योर आप टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट करेंसी पेयर की, और वो है CADCHF। CADCHF का डेली टाइम फ्रेम का आप स्ट्रक्चर देखो तो मार्केट ओवरऑल डाउन ट्रेंड कर रहा है। और अगर हम करंट में देखें तो यहाँ पे देखिए ये हमारा हाई बना था, फिर ये हमारा लो बना है। ओके, तो अब हमें एरिया बनाने हैं डेली टाइम फ्रेम के जहाँ पे हमें सेल अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो उससे पहले इंड्यूसमेंट ढूंढने की जरूरत है। तो यहाँ पे देखो ये हमारा इंड्यूसमेंट होगा, so this is our inducement. तो अब हम एरिया बनाएं जहाँ पे हमें अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो यहाँ पे देखो एक ये वाला एरिया है, ओके, एंड एक हमारा एक्सट्रीम पे ये वाला जोन है। तो ये दोनों जोन पे हमें अच्छी सेल अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। ओके, और अगर आप नोटिस करो तो मार्केट हमारे फर्स्ट वाले जोन पे आ चुका है, इस वाले एरिया में आ चुका है। तो अभी आवरली टाइम फ्रेम में क्या स्ट्रक्चर बनेगा उसके हिसाब से हम डिसीजन लेंगे कि हमें यहाँ पे सेल करना है या नहीं करना। तो अब हम चलते हैं आवरली टाइम फ्रेम के स्ट्रक्चर को देखने के लिए। तो let's go in hourly time frame. Okay family, तो आ चुके हैं हम 4 आवर के टाइम फ्रेम में। तो यहाँ पे देखिए मार्केट जैसे हमारे व्हाइट जोन में आया, राइट, इसमें आने के बाद मार्केट यहाँ पे स्ट्रक्चर क्रिएट कर रहा है। तो यहाँ पे देखो लिक्विडिटी क्रिएट हुई, फिर मैनिपुलेशन हुआ। अभी ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर का हमें वेट करना होगा। तो यहाँ पे देखो ये जो लो है ये ब्रेक होना चाहिए, चेंज ऑफ कैरेक्टर हमें मिलना चाहिए। अगर ये लो ब्रेक होता है तो फिर हम आवरली टाइम फ्रेम में एरियाज बना सकते हैं जहाँ पे हमें सेल अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो अब मार्केट स्टार्ट होगा तब हमें पता चलेगा कि यहाँ पे होगा क्या, राइट। तो मार्केट स्टार्ट हुआ मान लो और मार्केट ने नीचे की तरफ इसको ब्रेक कर दिया, तो फिर हमें इंड्यूसमेंट बनने का वेट करना है। इंड्यूसमेंट बनने के बाद हमें एरिया फाइंड आउट करना है और वहां पे फिर हम लोअर टाइम फ्रेम कंफर्मेशन लेकर के अपॉर्चुनिटी गेट कर सकते हैं सेल करने के लिए। ओके, तो वो मैं आपको टेलीग्राम पे बताती रहूंगी। मार्केट जब ब्रेक कर देगा तो मैं आपको एरियाज भी बता दूंगी कि कौन से एरिया पे हमें अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो टेलीग्राम पे मैं आपको फॉलो अप देती रहूंगी। तो ये है CADCHF का एनालिसिस। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट करेंसी पेयर की, और वो है यूरो AUD। Euro AUD में वीकली टाइम फ्रेम में मार्केट ओवरऑल डाउन ट्रेंड कर रहा है, राइट, जैसे कि आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पे देखिए करंट में मार्केट वीकली टाइम फ्रेम के सप्लाई जोन पे है। तो यहाँ पे देखो ये वीकली टाइम फ्रेम का एरिया है और मार्केट वहां पे करंट में है। तो यहाँ पे हमें अपॉर्चुनिटी मिल सकती है सेल करने की, क्योंकि मार्केट हायर टाइम फ्रेम के सप्लाई जोन पे है। तो उसके लिए हम आवरली टाइम फ्रेम में देखते हैं कि आवरली टाइम फ्रेम में यहाँ पे क्या हो रहा है। ओके फैमिली, तो आ चुके हैं हम 4 आवर के टाइम फ्रेम में। तो यहाँ पे देखो क्या हो रहा है। ये जो व्हाइट बॉक्स है हमारा वीकली टाइम फ्रेम का सप्लाई जोन है, और जैसे ही मार्केट हमारे वीकली टाइम फ्रेम के जोन में गया, वहां से मार्केट ने नीचे की तरफ ये लो को ब्रेक किया, राइट। तो इसको हम बोलेंगे चेंज ऑफ कैरेक्टर। तो ये इंडिकेशन है कि सेलर्स पावर में है, तो हमें यहाँ पे सेल अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो उसके लिए अगर हम एरिया बनाएं कि कौन सा एरिया बेटर है सेल के लिए, तो मैं आपको बताती हूँ। तो ये व्हाइट बॉक्स मैं हटा देती हूँ ताकि हम अच्छे से आवरली टाइम फ्रेम के एरियाज को देख पाए। तो मैं इसको जूम करती हूँ। यहाँ पे अगर आप देखो तो सारे ये जो ऑर्डर ब्लॉक्स है ये मिटिगेटेड है, राइट। इवन ये जो ऑर्डर ब्लॉक है ये भी मार्केट ने मिटिगेट किया है। यहाँ पे देखो शेडो आई है, मिटिगेट करके मार्केट नीचे गया है। यहाँ पे जो अनमिटिगेटेड एरिया है वो है ये वाली कैंडलस्टिक, ओके, जो कि मिटिगेट नहीं हुई है। तो इसको हम हमारा ऑर्डर ब्लॉक बना सकते हैं आवरली टाइम फ्रेम का, ओके। तो ये हो जाएगा हमारा 4 आवर का सेल जोन।
और अगर आप देखो तो हमारे इस आवरली टाइम फ्रेम के एरिया में मार्केट ऑलरेडी आ चुका है। ओके, तो अभी हम 1 आवर के टाइम फ्रेम में चलते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे क्या स्ट्रक्चर बन रहा है। ओके फैमिली, तो आ चुके हैं हम 1 आवर के टाइम फ्रेम में। तो यहाँ पे देखो क्या हो रहा है। जैसे ही मार्केट हमारे 4 आवर के एरिया में आया, ये वाइट बॉक्स हमारा 4 आवर का जोन है, यहाँ पे मार्केट स्ट्रक्चर रेडी कर रहा है। तो यहाँ पे देखो लिक्विडिटी क्रिएट हुई, फिर मैनिपुलेशन हुआ, अभी ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर नहीं मिला है तो हमें उसका वेट करना पड़ेगा। तो जो ये लो है इसके ब्रेक का हमें वेट करना है। अगर मार्केट इसको ब्रेक करता है स्टार्ट होने के बाद, फिर हम इंड्यूसमेंट देखेंगे और फिर हम हमारा एरिया बनाएंगे सेल अपॉर्चुनिटी के लिए। तो देखते हैं मार्केट स्टार्ट होता है तो क्या करता है, उसके हिसाब से मैं आपको फॉलो अप देती रहूंगी टेलीग्राम पे किस करेंसी में क्या होने वाला है और किस तरीके से ट्रेड लगानी है। ओके, तो ये है यूरो AUD का एनालिसिस। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट करेंसी पेयर की, और वो है गोल्ड। गोल्ड में मैंने आपको पहले के प्रिपरेशन में बताया था कि यहाँ पे देखो वीकली टाइम फ्रेम में ये जो हाई है ये स्वीप हुआ है, तो यहाँ पे ऊपर की तरफ लिक्विडिटी स्वीप हुआ है। तो जब मार्केट एक डायरेक्शन में लिक्विडिटी स्वीप करता है फिर मार्केट उसके अपोजिट डायरेक्शन में जाता है। तो यहाँ पे ऊपर की तरफ लिक्विडिटी स्वीप हुआ है तो मार्केट डाउन जाएगा, और यहाँ से आवरली टाइम फ्रेम में डाउन ट्रेंड जाने के साइन भी मिल रहे हैं। तो उसके लिए हम चलते हैं आवरली टाइम फ्रेम में देखने के लिए कि आवरली टाइम फ्रेम में क्या हो रहा है। ओके फैमिली, तो आ चुके हैं हम 1 आवर के टाइम फ्रेम में। तो यहाँ पे देखो मार्केट ओवरऑल डाउन ट्रेंड कर रहा है आवरली टाइम फ्रेम में। तो अभी हम एरियाज बनाए जहाँ पे हमें सेल अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको हाई एंड लोस को आइडेंटिफाई करना है। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा हाई है और ये हमारा लो है। ओके, अभी इसको मैं लो क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे ये इंड्यूसमेंट था, लो से पहले का वैलिड पुल बैक ये वाला है, तो ये इंड्यूसमेंट है और इंड्यूसमेंट को ले लिया गया है, तो ये हो जाएगा हमारे लिए लो। ओके, अब हम एरिया बनाए जहाँ पे हमें अपॉर्चुनिटी मिल सकती है सेल करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे दो एरियाज बन रहे हैं। तो यहाँ पे एक तो ये वाला एरिया है, राइट। यहाँ पे या तो हम इस शेडो को ले सकते हैं एज our POI, but मैं यहाँ पे पूरा एरिया ही मार्क कर रही हूँ। ओके, तो ये एक एरिया है जहाँ पे हमें सेल मिल सकता है, और यहाँ पे हमारा एक्सट्रीम पे भी एक एरिया बना हुआ है। तो ये दोनों जोन पे हमें सेल अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। ओके, अब ऐसा तो नहीं है कि आपको डायरेक्ट ट्रेड लगाना है कि आप कंफ्यूज हो कि कौन सा एरिया काम करेगा कौन सा नहीं करेगा, वो कैसे पता चलेगा? तो वो पता चलेगा लोअर टाइम फ्रेम कंफर्मेशन से। तो आपको इन एरियाज पे डायरेक्ट ट्रेड नहीं लगानी है। जैसे कि ये वाला जोन है, तो मार्केट को इस जोन में आने दो। मार्केट जब हमारे इस एरिया में आए फिर आपको यहाँ पे लोअर टाइम फ्रेम कंफर्मेशन लेनी है। लोअर टाइम फ्रेम कंफर्मेशन मिलती है तो हम यहीं पे ही सेल एग्जीक्यूशन कर सकते हैं। और अगर यहाँ पे लोअर टाइम फ्रेम कंफर्मेशन नहीं मिल रही है तो मतलब कि ये एरिया काम नहीं करेगा, तो फिर आपको मार्केट को इस वाले जोन में आने देना है। और जब मार्केट यहाँ पे आ जाए फिर आपको सेम चीज दोहरानी है, यहाँ पे भी आपको लोअर टाइम फ्रेम कंफर्मेशन लेकर के ही ट्रेड लगानी है। ओके, तो इस तरीके से गोल्ड में ये दोनों जोन बन रहे हैं जहाँ पे हमें सेल अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। उसके साथ साथ आप काउंटर ट्रेड भी कर सकते हो, जब तक मार्केट हमारे एरियाज में आता है तब तक आप यहाँ पे बाय कर सकते हो। तो ये है गोल्ड का एनालिसिस और ये है हमारा आज का प्रिपरेशन का वीडियो। I hope आपको इस वीडियो से वैल्यू मिली हो। अगर आपको वैल्यू मिली है तो गिव it a like और कमेंट सेक्शन में बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा, और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए, because sharing is caring. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो के लिए फॉलो एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। Bye bye and have a blessed day guys. Let's become 1% together.